Hello everyone, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूँ BSc nursing mop up round vacant seat matrix admission year 2023 की जानकारी इस वीडियो पर देने वाला हूँ। तो स्टूडेंट वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इस वीडियो पर बीएससी नर्सिंग मॉपअप राउंड के रिक्त सीटों की जानकारी इस पर मिलने वाला है। कौन से गवर्नमेंट कॉलेज पर कितनी सीटें बचा हुआ है, इस वीडियो पर पूरा देखेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें। व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन पर दिया गया है। तो यहाँ पर नेम ऑफ द इंस्टीट्यूट यानी कि संस्था का नाम, नो क्लास यानी कि ये मेल कैंडिडेट के लिए, तो गवर्नमेंट सीटें मेल कैंडिडेट के लिए नहीं होता है, पुरुष आरक्षित नहीं रहता है, केवल महिला आरक्षण होता है गवर्नमेंट कॉलेज पर। ये सामान्य फीमेल कैटेगरी है। उसके बाद आती है आपकी इन सर्विस, जिन्होंने कोई सेवा पर है, शासकीय सेवा पर है और वो बीएससी नर्सिंग का कोर्स करना चाहते हैं, उनको आपको इन सर्विस कैटेगरी कहते हैं। तो यहाँ पर इन सर्विस कैटेगरी का ये आपकी मीनिंग रहेगा। इस पर आपको कितनी सीटें यहाँ से आप देख सकते हैं। फिर आपका फिजिकल हैंडीकैप्ड, फ्रीडम फाइटर, स्वतंत्रता सेनानी, ये कैटेगरी होते हैं। तो हम बात करेंगे सिर्फ फीमेल कैंडिडेट और इन सर्विस को आपका मीनिंग बता दिया है। तो बाकी आपके पास कितनी सीटें बची हुई कहाँ पर, उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं सरगुजा जिले की गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज। यहाँ पर बात करते हैं तो एसटी फीमेल के लिए यहाँ पर एक सीटें हैं, यानी कि केवल एक सीटें बचा हुआ है फीमेल कैंडिडेट के लिए। बाकी जो सेवारत है, किसी कार्यरत है शासकीय सेवा में, उन लोगों को है जो बीएससी नर्सिंग का कोर्स करना चाहते हैं, जो अलग-अलग राज्यों से विस्थापन हुए रहते हैं, उनके लिए सीट रिजर्व रहते हैं, तो ये उन कैंडिडेट को मिलता है। फिर आपका है कबीरधाम सुधा देवी नर्सिंग कॉलेज, यहाँ पर कितनी सीटें हैं तो यहाँ पर देख लेते हैं। एससी के लिए एक सीटें हैं, यहाँ पर एससी का केवल एक सीटें हैं, तो देख सकते हैं कितनी सीटें यहाँ पर बचा हुआ है, एक सीट है और कितने स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। फिर आपका है कचांदुर में आपकी सीटें बचा हुआ है, जनरल के लिए दो सीटें, एसटी के लिए तीन सीटें और ओबीसी के लिए यहाँ पर एक सीटें बचा हुआ है। कुल टोटल यहाँ पर छः सीटें उपलब्ध है सामान्य कैटेगरी के लिए, दो सीटें जनरल के लिए, तीन सीटें एसटी के लिए और एक सीट है ओबीसी के लिए। बात करते हैं आपके राजनांदगांव की, तो राजनांदगांव में कितनी सीटें यहाँ पर बचा हुआ है उनको देख लेते हैं। राजनांदगांव में बचा हुआ है एसटी के लिए एक सीट, एससी के लिए एक सीट, ओबीसी के लिए एक सीट, तीन सीटें यहाँ पर राजनांदगांव में हैं। यहाँ से आप इसको पोस्ट डाउन कर लीजिए। बात करते हैं आपके अगले कॉलेज की, तो यहाँ पर देखते हैं जेएनएम में कोई भी सीटें अभी उपलब्ध नहीं है सामान्य कैंडिडेट के लिए, नॉर्मल कैंडिडेट है उनके लिए अभी कोई सीटें नहीं। इन सर्विस से जो बिलोंग करते हैं उनके लिए चार सीटें, तीन सीटें, एक सीटें और दो सीटें उपलब्ध है अलग-अलग कैटेगरी वाइज। फिर बात करते हैं आपके रायगढ़ में भी सीटें यहाँ पर उपलब्ध नहीं है, तेरह सीटें बता रहे हैं, तेरह सीटें अलग-अलग इन सर्विस और फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए यहाँ पर रिजर्व है, पाँच चार एक दो एक के हिसाब से तेरह सीटें बचा हुआ है, लेकिन यहाँ पर नॉर्मल कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते। फिर बात करते हैं आपके अगला कॉलेज, यहाँ पर देखते हैं अगला कॉलेज है, नेम ऑफ द इंस्टीट्यूट है, आपकी संस्था का नाम है यहाँ पर जगदलपुर, जगदलपुर महारानी हॉस्पिटल कैंपस जगदलपुर में कितनी सीटें हैं, तो एसटी के लिए यहाँ पर है दो सीटें बची हुई है एसटी के लिए, और जो इन सर्विस और फिजिकल हैंडीकैप्ड से बिलोंग करते हैं और ओबीसी की भी यहाँ पर एक सीटें बचा हुआ है, बाकी आपकी इन सर्विस कैटेगरी के लिए है जो आपकी सेवारत है, जो किसी अन्य राज्य से बिलोंग करते हैं, जो अलग क्राइटेरिया जो सर्विस कैटेगरी में आते हैं उनके लिए यहाँ पर सीटें। अगर नॉर्मल के लिए बात करें तो दो और एक सीटें यहाँ पर है, दो सीटें एसटी के लिए, एक सीटें ओबीसी के लिए। फिर आपका बिलासपुर में है, एक सीटें एसटी के लिए है और बाकी आपकी इन सर्विस कैटेगरी के लिए। तो आप देख सकते हैं कि सीट बहुत कम बचा हुआ है। सीट अगर एक हिसाब से देखें तो गवर्नमेंट में बचा ही नहीं है, केवल आपको प्राइवेट कॉलेज में अप्लाई कर सकते हैं, जहां पर आपके चांसेस होंगे वहां पर आपके लग सकते हैं, बाकी आपके अदरवाइज यहां पर कोई चांसेस नहीं दिख रहे हैं। Thanks for watch, subscribe the channel, thank you so much, join the Telegram group.